दोस्तों नमस्कार, आज हम यहाँ बात कर रहे हैं बैद्यनाथ की वृद्धि वाधिका बटी के बारे में। दोस्तों जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, बैद्यनाथ वृद्धिवाधिका बटी वंग भस्म, शंख भस्म एवं लौह भस्म युक्त है और यह आंत्र वृद्धि अर्थात कि हर्निया की चिकित्सा में उपयोगी है। अगर किसी भी प्रकार से आपको हर्निया की शिकायत हो गई है, अर्थात आपकी आंतें अपनी जगह से हटकर वृषण वृषण अर्थात कि टेस्टिस में टेस्टिस में समा गई है, जिसकी वजह से आपको चलने फिरने में तकलीफ हो रही है, तब ऐसी स्थिति में आप किसी अनुभवी वैद्य की सलाह से बैद्यनाथ वृद्धिवाधिका बटी का सेवन कर सकते हैं। आपको अपने मन से इस वृद्धिवाधिका बटी का सेवन नहीं करना है। आपको किसी अनुभवी वैद्य की सलाह लेकर ही बैद्यनाथ वृद्धिवाधी बटी का सेवन उचित अनुपान के साथ सुबह शाम करना चाहिए। वैसे मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, वृद्धिवादी का बटी का सेवन आपको हनी अर्थात की शहद के साथ करना चाहिए। अगर आपको हर्निया की प्रारंभिक अवस्था है तब वृद्धिवाधिका बटी का सेवन करने से आप हर्निया अर्थात की आंत्र वृद्धि या आंत उतरना भी इसे कहते हैं, आप इस वृद्धिवाधिका बटी का सेवन हर्निया की शुरुआती अवस्था में करते हैं तब आप हर्निया की समस्या से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यह बीस टेबलेट की डिब्बी के रूप में उपस्थित है। मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, यह पचहत्तर रुपये में आपको मिल जाती है, अर्थात यह ज़्यादा महंगी दवा नहीं है। इसका सेवन सामान्य से सामान्य जन आसानी से कर सकते हैं। I hope मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है। जानकारी अच्छी लगी है, चैनल पर पहली बार आया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। Thank you friends.